हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि 3D एरे क्या होता है, 3D एरे किस तरीके से हम लोग इनिशियलाइज करते हैं, किस तरीके से 3D एरे का रिप्रेजेंटेशन होता है और 3D एरे में रो मेजर ऑर्डर और कॉलम मेजर ऑर्डर के बारे में भी बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला topic, what is 3D array. तो बेसिकली यहाँ पे लिखा हुआ है collection of 2D arrays is called 3D array, यानी कि 2D एरेज के कलेक्शन को ही 3D एरे कहा जाता है। ऑलराइट, सिंटेक्स की बात करें तो data type, array name, table, row, column. ये टेबल साइज होगा, ये रो का साइज होगा, यहाँ पे कॉलम का साइज होगा। कुछ इस तरीके से लिखते हैं हम लोग। डेटा टाइप हो गया हमारा integer data type, array name A double R R, two table का साइज है, थ्री रो का साइज है और थ्री कॉलम का साइज है। अब अगर इसी एरे को हम लोग इनिशियलाइज करें एलिमेंट्स डाल के तो कुछ इस तरीके से इनिशियलाइज करा जाएगा इसको, A R R two three three. अब यहाँ पे दो बिग ब्रेसेस लगेंगे। ऑलराइट, ये हम लोग का थ्री डी एरे रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वाला ब्रैकेट। अब थ्री डी एरे में दो टू डी एरे हैं क्योंकि यहाँ टेबल साइज दो लिखा है, तो ये वाला ब्रैकेट हमारा दो टू डी एरेज को रिप्रेजेंट कर रहा है। ऑलराइट, उसके बाद उसमें तीन तीन रो और कॉलम है, तो तीन तीन एलिमेंट हम लोग स्टोर करा देंगे। यहाँ पे रो वाइज स्टोरेज के अकॉर्डिंग हम लोगों ने दिखाया हुआ है। ऑलराइट, कॉलम वाइज स्टोरेज होता तो यहाँ पे वन टू थ्री की जगह वन फोर सेवन, फिर टू फाइव एट, फिर थ्री सिक्स नाइन, इस तरीके से एलिमेंट्स रिप्रेजेंट करे जाते हैं। रो मेजर ऑर्डर और कॉलम मेजर ऑर्डर में यही डिफरेंस होता है कि रो मेजर ऑर्डर में हम लोग रो वाइज एलिमेंट स्टोर करते हैं और कॉलम मेजर ऑर्डर में कॉलम वाइज एलिमेंट स्टोर करते हैं। तो अगर हम लोग इसकी रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो टू डी एरे यानी कि दो मैट्रिसेस हम लोगों ने रखी है, एक का इंडेक्स वन है, एक का जीरो है। अब जीरो इंडेक्स वाली टू डी एरे में यानी कि इस मैट्रिक्स में हम लोग के थ्री क्रॉस थ्री के एलिमेंट्स हैं, यानी कि थ्री रो और थ्री में थ्री रो और थ्री कॉलम के थ्री थ्री से नाइन एलिमेंट्स हम लोग के इसमें स्टोर हैं। ऑलराइट, ये रहे थ्री रो और ये रहे थ्री कॉलम्स। ऑलराइट, इसके बाद अगर हम लोग बात करें कि थ्री डी रिप्रेजेंटेशन मेमोरी में किस तरीके से होता है, तो थ्री डी रिप्रेजेंटेशन कुछ इस तरीके से होता है। ये बड़ी वाली हम लोग की है थ्री डी एरे। अब थ्री डी एरे में बीच में पार्टीशन है, ये एक टू डी एरे है, एक टू डी एरे ये है। दोनों टू डी एरे में जो ब्लॉक्स हैं, एक ब्लॉक में एक वन डी एरे स्टोर होगी हम लोग का। हम लोग को पता है कि one D array is the collection of elements, two D array is the collection of one D arrays and three D array is the collection of two D array. I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि थ्री डी एरे क्या होता है, टू डी एरे क्या होता है और वन डी एरे क्या होता है। अब इसके बारे में हम लोग ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, फिलहाल हम लोग चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ जो कि है row major order and column major order in three D arrays.
अगर हम लोग row major order formula for three D array के बारे में हम लोग बात करें तो बेसिकली इसका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से होता है ए आई जे के आई यहाँ पे हो जाएगा टेबल का इंडेक्स, जे हो जाएगा रो का इंडेक्स और के हो जाएगा कॉलम का index. B A for base address, I minus L B one, L B one हो जाएगा lower bound of table, M into N, M हो जाएगा यहाँ पे नंबर ऑफ रोज, एन हो जाएगा number of columns. Number of rows, number of columns किस तरीके से कैलकुलेट करना है ये हम आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं, बट फिर भी अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो हम लोग इसमें भी क्वेश्चन करते टाइम डिस्कस कर लेंगे कि एम और एन किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे J minus L B two, lower bound of row, L B two जो होगा वो लोअर बाउंड ऑफ रो होगा। ये चीजें याद रखिएगा गाइस, एल बी वन होता है lower bound of table, L B two होता है लोअर बाउंड ऑफ रो और एल बी थ्री होता है लोअर बाउंड ऑफ कॉलम। ये फॉर्मूला है गाइस, इस फॉर्मूले की हेल्प से हम लोग किसी भी थ्री डी एरे में लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट की। ऑलराइट, डब्ल्यू का मतलब साइज, साइज यानी कि size of each element, element का जो साइज होगा, जैसे कि इंटीजर है तो टू साइज है, या फिर साइज आपको क्वेश्चन में गिवन होगा। अब अगर हम लोग एग्जाम्पल की तरफ बढ़ें तो ये एग्जाम्पल ले रखा है यहाँ पर हम लोगों ने एक, for A double R one is to nine comma minus four is to one comma five is to ten with base value of four hundred. Base address यहाँ पे 400 दे रखा है and the size of each element is 2 byte. Guys यहाँ पे size of each element 2 byte दे रखा है, यानी कि डब्ल्यू हम लोग को दिया हुआ है, बी ए हम लोग को दिया हुआ है, find the address of A R R five minus one eight, यानी कि हम लोग को आई दिया हुआ है, जे दिया हुआ है, के दिया हुआ है यूजिंग रो मेजर ऑर्डर। तो सबसे पहले हम लोग गिवन नोट करेंगे। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, मैंने गिवन नोट किया हुआ है। बेस एड्रेस 400 है, डब्ल्यू टू दिया हुआ है। एल बी वन की बात करें तो लोअर बाउंड ऑफ क्या होता है, L B one lower bound of table, तो लोअर बाउंड ऑफ टेबल ये है हमारा। Alright, lower bound of row हम लोग का ये है, lower bound, lower bound of column हम लोग का ये है। अब अगर हम लोग बात करें एम की, तो एम होता है number of rows. Number of rows किस तरह निकालेंगे, अपर बाउंड ऑफ रो यानी कि upper bound of row 1 minus lower bound of row यानी कि minus minus four plus one. तो यहाँ पे हम लोग फॉर्मूले में ये वैल्यूज पुट करेंगे तो हम लोग का एम की वैल्यू 6 आ जाएगी। इसी तरह एन में, एन का फॉर्मूला होता है upper bound of column minus lower bound of column plus one, तो 10 हो जाएगा upper bound of column, 5 हो जाएगा lower bound of column, plus 1 करेंगे तो यहाँ पे 6 आ जाएगा। हम लोग का एम एन की वैल्यू निकला है। हम लोग को जो भी इनिशियल वैल्यूज चाहिए थी फॉर्मूले में रखने के लिए वो सारी वैल्यूज हम लोग को मिल गई। अब हम लोग फॉर्मूले में उठा के इन वैल्यूज को रख देंगे। गाइस आप लोग वीडियो पॉज करके क्वेश्चन जरूर ट्राई किया करिए ताकि आप लोग खुद से भी एक बार प्रैक्टिस कर लें। ऑलराइट, इसके बाद हम लोग A five minus one eight की वैल्यू निका-, लोकेशन निकालना है हमें। तो बेसिकली बेस एड्रेस यानी 400 प्लस I minus L B one, I यहाँ पे फाइव दे रखा है, five minus L B one, L B one हम लोगों ने वन लिखा हुआ है तो एल बी वन की वैल्यू रख देंगे into M into N, M N six है, सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई। उसी तरीके से हम लोग फॉर्मूले में सारी वैल्यूज पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे और हम लोग का आंसर आ जाएगा सेवन थर्टी, यानी कि इस एलिमेंट की लोकेशन होगी सेवन थर्टी। ऑलराइट, I hope कि आपको रो मेजर ऑर्डर क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं कॉलम मेजर ऑर्डर के बारे में। गाइज आप लोग को पता ही है कि कॉलम मेजर ऑर्डर भी रो मेजर ऑर्डर की तरह ही होता है, बस डिफरेंस इतना आता है कि उसमें रो वाइज स्टोरेज होता है और इसमें कॉलम वाइज स्टोरेज होता है एलिमेंट्स का। यहाँ पे फॉर्मूला दिया हुआ है A I J K is equals to base address plus size into I minus lower bound of table into M into N, इतना तो सेम ही है, plus J minus L B two lower bound of row, J minus L B two. यहाँ पे गाइस अगर हम लोग रो मेजर ऑर्डर की बात करें तो उस पर हम लोग नंबर ऑफ कॉलम से मल्टीप्लाई कराते हैं, लेकिन अगर हम लोग कॉलम मेजर ऑर्डर में करेंगे तब हम लोग नंबर ऑफ रोज से मल्टीप्लाई कराएंगे के माइनस एल बी थ्री में। ऑलराइट, तो बस इतना सा ही चेंज आएगा दोनों फॉर्मूलेज फॉर्मूलाज में। तो अब अगर हम लोग इसका एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है for A R R one is to eight comma minus five is to five comma minus ten is to five with base value four hundred, base value four hundred यहाँ भी दे रखी है, and size of each element is four byte. Guys यहाँ पे size of element four bytes दे रखा है, वहाँ पे टू बाइट्स दे रखा था। Find the address of A double R three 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 using column major order. Guys I hope कि आप लोग को रो मेजर ऑर्डर क्लियर रहा होगा, तो आप लोग एक बार इस फॉर्मूले के थ्रू इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए और वीडियो पॉज करके सॉल्व करने की कोशिश करिए, तब तक मैं आगे का एक्सप्लेन करता हूँ। तो बेसिकली अगर हम लोग बात करेंगे तो गिवन हम लोग को क्या है, बेस एड्रेस 400, हम लोग को डब्ल्यू दिया हुआ है 4, एल बी वन वन आ जाएगा, L B two minus five आ जाएगा, L B three minus ten आ जाएगा। अगर एम निकालेंगे तो upper bound of row minus lower bound of row plus one, तो ये five minus minus five is equals to five plus five plus one यानी इलेवन आ जाएगा। एन की वैल्यू हम लोग की सिक्सटीन आ जाएगी। I hope कि आप लोगों ने खुद से सॉल्व करने की कोशिश की होगी, आप लोग आंसर अपना मैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, सारी वैल्यूज उठा के अगर हम लोग फॉर्मूले में रख देंगे तो हम लोग का आंसर आएगा टू फोर वन टू। अगर आप लोग का आंसर आ रहा है guys, congratulations, you got the right answer. और कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा कि आप लोगों ने कितने अटेम्प्ट्स में आपने आपका आंसर आया है सही। So this was all about row major order and column major order in 3D arrays. I hope कि आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो क्लियर हुई होगी। अगर वीडियो क्लियर हुई हो तो लाइक share subscribe ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ share करें और हमें सपोर्ट करें। Thanks for watching guys.